आज हम आपको मैना और गुल्डन ओरियों की नेजबॉक्स के फीचर्ज और कैसे इंस्टॉल करते हैं उसके बार में ये वीडियो के तुरू जानकाजी देना जाना है ये नेजबॉक्स की हाइट है ये तॉक तक 18 इंचिस है याने देर फुट ये विद्ध में फम् इस पॉंट तो इस पॉंट जेंच है और इसका डेफ्थ है ये साइट का 6 1 1 2 इंच है यह आप बैलकोनी में, विंडो ग्रिल पे, पेड़ पे लगा सकते हूं और यह जब इंस्टाल करोगे तो आप मैना और गुल्डन अरियल और ऐसे जो काविटी नेस्टिंग वर्च उनको एंको एंकरी देगे तो वह इधर से नेस्ट करेंगे उसके बारे मैं आपको जानता ह यह चार स्कूल दिये हुआ है, यह खुलते भी है तो यह जब आप खुल, इसके जब आप उन्स्कूरू करोगे इससे, खुल भी फिलिप है यह नॉर्मल स्कूर रबर से खुल जाते हैं और यह अंदर ऐसा है, इसका टॉप इसलिए दिया हुआ है कि आपको लगे कि इसको साफ करने की ज़रत है, वैसे यह साल में एक ही बार साफ करना रहता है, इसको रेगिलर खोलना नहीं है, इस साल में एक ही बार खोल के इसको साफ करना है, अगर उसमें नेस्टिंग हुई और नेस्टिंग ख़तम होने के बाद आपको लगता है कि ये करीबन 15-20 दिन पग इसमें कोई अक्टिविटी नहीं चल गी तभी इसको आप खोल के साफ कर सेते हैं ये चार्ज को इसे फिट हो जाते है इसमें तो ये टॉप निकल दानी नहीं है ये ऐसे पैट जाता है अभी मैना और जो गोल्डन अप्यल है इसका सेरेख निकली इसका इसमें मैना ही निकनीजच करें है इसका निकली मैना खोलीन होरा है कि जल अदिक प्रकर इसलिए मेत्ळर सेंदिन इसलिए तो उससे जब लगव की कि प्रक् reputation इस तरह से आपको आएगा आपको इसको खोल के यह ऐसे स्वाइब हो जाता है और आप इसको फिट करके यह टाइट हो आएगा आपको इसको इदर यह स्पूर लगा होगा यह स्पूर निकाल के यह होल मैच करना रहे हो और यह होल के इसको इसको आपको ठाइट करें आएगा यह टाइट हो यह आपको मदद करें गए अटाच्मेंट कि आप इसको हुग से लटका दो दोरी से बांद दो या खिले से लटका दो तो यह आपका नेजबॉक्स लग जाएगा इस तरह से इसको लगाते हो तेकी चीज़ ढ़ना है कि मेक शूर कि यह ज़्यादा हिले नहीं कि बहुत बार ऐसा आपने लगाया यह ऐसा इसे हिल रहा है नहीं कि यह हिलनानी चाहिए इस्टेबल रहना चाहिए इसको आप दोरी भी बांद सकता है जाए पेड़ पे कोई बांद लग बांद सकता है जोरी भी लगा सकता है और इसमें मैना गोल्डन अरियोल और ऐसे जो मिंड साइज के कैविज नेस्टिंग बढ़ है उसमें नेस्ट करेगा इसके होल के साथ कोई छेड़कानी मत करना आपको लगेगा कि यह छोटा है हम इसको बढ़ा करते हैं तो बर्ड आ बे फिकर भार लगा सकते हो इसमें कोई दिक्कत नहीं बारिश के सीजन में भी इसमें पानी जमा होता है तो यह निकल जाएगा निचे से यह और इसका वुड रिसाइकल वुड है और यह कम से कम आपको धाई से तीन साल तक इसका लाइफ है हाँ कलर थोड़ा फेड होगा 87988 पे कॉल करके या वाट्साप कर सकते हैं इसके बारे में कोई भी शंका हो या कोई भी ऐसी चीज़ों जो आपके नहीं समझ नहीं है थेंक यू